नमस्कार, स्वागत है आपका Meenakshi's Kitchen में। आज हम स्प्राउट्स को यूज़ करके एक रेसिपी बनाएंगे। तो आज हम बनाएंगे स्प्राउट्स के पकोड़े। स्प्राउट्स के चाट तो अक्सर हम बनाते ही रहते हैं, पर आज इसके हम पकोड़े बनाने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर ले लिया ये अंकुरित मूंग दाल। ये स्प्राउट्स मूंग के हैं। आप चाहें तो मोठ को भी अंकुरित करके यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर करीबन डेढ़ कप अंकुरित मूंग यहाँ पर ले लिए हैं। अब मैंने यहाँ पर ले लिए हैं कुछ खड़े मसाले। अब मैंने यहाँ पर ले ली थोड़ी सी साबुत काली मिर्च, एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया, आधा चम्मच ले ली मैंने सौंफ, एक चम्मच ले लिया मैंने जीरा और थोड़ी सी ले ली मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च। आप चाहें तो कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास साबुत नहीं है तो। इन सबको हम डाल देंगे ग्राइंडर के जार में और इसको हमें दरदरा ग्राइंड कर लेना है। इन सब चीज़ों को ऐड करने से पकोड़ों में पकोड़े बहुत ही फ्लेवरफुल और बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होंगे और इसका टेस्ट और ही इन्हेंस हो जाएगा। कश्मीरी लाल मिर्च मैंने यहाँ पर यूज़ की है, ये कम तीखी होती है। तो करीबन दो से तीन मैंने यहाँ पर ले लिया और इसको तोड़कर मैंने इस तरीके से ले लिया है। अब इसे हम पीस लेते हैं। दरदरा ही इसे हमें पीसना है, बिल्कुल फाइन पाउडर इसका हमें नहीं बनाना है। तो ये देखिए इस तरीके से ये मसाला हमारा तैयार हो गया। इस मसाले को निकाल कर हम साइड में रख देंगे। अब इस ग्राइंडर के जार में मैं ऐड कर दूंगी ये अंकुरित मूंग और इस मूंग को भी हमें ग्राइंड करना है। इसे भी आप दरदरा पीस लें, बिल्कुल फाइन इसकी पेस्ट आप ना बनाएं। तो मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ, बिना पानी डाले ही मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी, तब भी ये इजीली ग्राइंड हो जाते हैं। तो ये देखिए मूंग मैंने यहाँ पर पीस कर ले लिए हैं। अब इसे मैं निकाल दूंगी एक बड़े मिक्सिंग बोल में। बिल्कुल भी पानी मैंने इसमें ऐड नहीं किया और बहुत ही इजीली ये ग्राइंड हो गए क्योंकि काफ़ी मॉइस्चर इसमें ऑलरेडी था। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी ये मसाला जो हमने पीस कर रखा हुआ है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक प्याज बारीक कटा हुआ। अगर आप प्याज नहीं खाते तो आप चाहें तो आलू को चॉप करके या फिर कद्दूकश करके इसमें ऐड कर सकते हैं। थोड़े से ऐड कर दिए मैंने धनिया, आधा चम्मच ऐड कर दिया अमचूर पाउडर, नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी दो बड़े चम्मच बेसन, हल्की सी इसको बाइंडिंग देने के लिए ताकि मॉइस्चर इसमें बिल्कुल भी ना रहे, तो मैंने इसमें दो चम्मच बेसन ऐड कर दिया। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। पानी हमें इसमें ऐड नहीं करना है, इस तरीके से ही मिक्स हो जाएगा क्योंकि काफ़ी मॉइस्चर है इसमें। अगर आपका ये मिक्सचर काफ़ी ड्राई हो जाए तब आप इसमें एक दो चम्मच पानी ऐड कर सकते हैं।
तो ये देखिए पकौड़ों का बैटर हमारा तैयार हो गया। इस तरीके से थोड़ा सा मिक्सचर हाथों में लेकर इसको हम ऑयल में डालते जाएंगे इसको फ्राई करने के लिए। मैंने ऑयल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। मीडियम हॉट ऑयल में मीडियम हीट पर इन पकौड़ों को हम फ्राई कर लेंगे ताकि अंदर से भी अच्छे से ये पक जाए और बाहर से अच्छे से ये क्रिस्प हो जाए। जब आपको लगे ये हल्के हल्के पक गए हैं तब इसे आप हल्के हाथ से पलट दें। शुरू में इसे आप बिल्कुल भी टच ना करें, नहीं तो ये टूट भी सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से ये पकोड़े मेरे बनकर तैयार हो चुके हैं। इसे मैं निकाल देती हूँ। अच्छे से क्रिस्प भी हो गए हैं, कलर भी अच्छा सा इसमें आ गया है। मैंने इसमें दो बड़े चम्मच बेसन ऐड किया है इसको हल्की सी बाइंडिंग देने के लिए। आप चाहें तो चावल का आटा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। सारे ही इस तरीके से हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने सर्व किया है इसको टोमेटो केचप के साथ और धनिया पुदीने की चटनी के साथ। अगर आपको इसकी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।